Hello everyone, welcome back to our channel. तो आई होप कि आप सबके क्लास नाइन्थ और इलेवेंथ के जो रिज़ल्ट है वो आ चुके होंगे। तो अभी आप लोगों के मन में ये सवाल होगा कि अभी क्लास टेंथ और ट्वेल्थ की तैयारी किस तरह से स्टार्ट करें। तो उसी के लिए आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ कि आप लोगों का सिलेबस क्या है और आप लोग जो हैं वो अपनी तैयारी किस तरीके से कर सकते हैं। फर्स्टली आप लोग जो हैं, जो भी आपका बोर्ड है, चाहे आप लोग CBSE बोर्ड के हैं चाहे आप स्टेट बोर्ड के हैं, तो आप लोग फर्स्टली अपने जो सिलेबस हैं उन सिलेबस को जो है वो ऑफिशियल वेबसाइट से निकाल लें, उनको या तो कॉपी के ऊपर नोट कर लें या उनका प्रिंट आउट निकलवा लें। अगर आप लोगों को सिलेबस नहीं मिल रहे हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। आप लोग उस टेलीग्राम को ज्वाइन करिए और उधर से आप लोगों को जो सिलेबस है वो आप लोगों को सिलेबस मिल जाएगा। अभी हम लोग बात करते हैं बुक्स की। तो अभी जो भी नई क्लासेस में बच्चे प्रमोट हो रहे हैं, चाहे वो कोई भी क्लास है, तो उनके मन में सबसे पहला यही क्वेश्चन आ रहा है कि उनकी जो बुक्स हैं वो कौन सी बुक्स होने वाली हैं। तो फर्स्टली जो भी खास करके जो नाइन्थ से लेके ट्वेल्थ तक के बच्चे हैं उनकी जो बुक्स हैं, चाहे वो किसी भी बोर्ड में है, उनकी बुक्स जो होती है वो NCERT बुक होती है। तो फर्स्टली आप लोग देखेंगे तो ये एक ऑफिशियल वेबसाइट मैंने ओपन करी है, इसकी जो लिंक है उसको भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप उधर से जाके इसको ओपन कर सकते हैं। तो इधर से जैसे ही मैं सिलेक्ट क्लास के ऊपर क्लिक करता हूं तो आप लोग देख सकते हैं इधर क्लासेस आ जाती हैं। तो इधर से आप लोग किसी भी क्लास की जो NCERT बुक है उसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो अभी फ़िलहाल के लिए मैंने क्लास टेंथ साइंस की जो बुक है उसको इधर ओपन करके रखा है। तो अगर हम लोग बात करें अभी स्पेशली जो भी हम लोग बात करेंगे तो मैं क्लास टेंथ साइंस के पॉइंट ऑफ व्यू से करूंगा, जो भी बातें समझाऊंगा तो उधर मैं ज़्यादातर बात करूंगा क्लास टेंथ साइंस की। तो सबसे पहले अगर बात करें सिलेबस की, तो अभी जनरली हमारे पास इधर दो बोर्ड हैं, एक तो CBSE है, एक JKBOSE है। तो इन दोनों के अगर बात की जाए तो पिछले साल से पहले कंपेयर कर लेते हैं। तो CBSE में जो पिछले अभी एग्ज़ाम हुआ है उसमें टोटल चैप्टर थर्टीन आए थे, JKBOSE में जो चैप्टर आए थे वो सिक्सटीन चैप्टर आए थे। तो अभी जो अगर बात करें NCERT की जो बुक थी पिछले साल के लिए JKBOSE और CBSE की बुक ऑलमोस्ट सेम थी, बट इस साल जो CBSE की बुक है उस बुक में चेंज आई है। जो पिछले साल का सिलेबस था उसी के अकॉर्डिंग एक जो नई बुक है वो बन के आ चुकी है NCERT बुक। तो अगर हम लोग NCERT बुक पे देखें तो इस बार जो है वो टोटल जो चैप्टर शो किए गए हैं वो थर्टीन ही चैप्टर शो किए गए हैं। जो चैप्टर सिलेबस में डिलीटेड थे इस बार उनको बुक से ही डिलीट कर दिया गया है। तो अब बच्चों के मन में जो कॉमन क्वेश्चन जो मेरे को काफ़ी सारे बच्चे पूछ रहे थे कि अगर मैं पिछले साल वाली बुक परचेज कर लूँ या मेरे पास ऑलरेडी पिछले साल की जो बुक पड़ी है तो क्या मेरे को नई बुक लेने की नीड है? तो मैं उसको बोलूँगा उसको नीड नहीं है, क्योंकि जो पुरानी वाली बुक है उसके अंदर 16 चैप्टर हैं और जो न्यू वाली बुक है उसमें 13 चैप्टर हैं। तो पहली बात आप ये समझ लीजिए कि जितने भी चैप्टर या जितने भी टॉपिक न्यू बुक में हैं वो सारे के सारे पुरानी बुक में तो है ही हैं, ठीक है। तो पुरानी बुक के जो चैप्टर या टॉपिक हैं साइंस में वो सारे के सारे न्यू बुक में हैं। तो जिसके पास पुरानी बुक है 16 चैप्टर वाली, तो उसको नई बुक लेने की नीड नहीं है, उसके लिए वही बुक रहेगी। कोई भी नई जो बुक है उसमें कोई भी टॉपिक ऐसा नहीं है जो पुरानी बुक में ना हो। तो इसलिए पहली बात मैं उनको ये समझा देना चाहता हूँ कि उनकी जो पिछले वाली बुक है, जो पुरानी वाली बुक है, वो जो है वो बिल्कुल ठीक है, वो उनकी चल सकती है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मैं इधर चैप्टर्स वाइज ओपन कर देता हूँ, मैं ओपन पे इधर क्लिक करता हूँ तो आप लोग देखेंगे, देखिए तो जैसे आप लोग देख सकते हैं कि मैंने क्लास टेंथ साइंस का फर्स्ट चैप्टर को ओपन करा है। तो इसमें जो सबसे पहला चैप्टर सामने निकल के आया that is chemical reactions and equations. तो इसके अंदर ये जो एनसीईआरटी के टॉपिक्स हैं, ये सारे टॉपिक आप लोगों को अच्छे से प्रिपेयर कर लेने हैं, क्योंकि अभी जो आपका न्यू एग्जाम पैटर्न है इन टॉपिक में से आपको कोई भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। I hope कि जो भी बुक के रिलेटेड आप लोगों के मन में डाउट थे वो सारे क्लियर हो गए होंगे, ठीक है। तो बड़ी जल्दी ही हम लोग आपकी क्लासेस भी स्टार्ट कर देंगे, उसमें आपको बताएंगे किस तरीके से इन टॉपिक्स को आपको पढ़ना है, ठीक है। तो अगर आपके मन में कोई भी और कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में बताएं, डेफिनेटली आपको उसका आंसर मिलेगा।